टेक कमपनी एपल ने फोन के निर्याद के शित्र में तिहांस रच दिया है एपल ने एक महीने के भीतर एक अरब डॉलर के फोन का निर्याद करके अपने नाम नया रिकॉर्ड दर्ज करा लिया है जानकारी के मताबिक भारत से दसंबर महीने में 8100 करोड रुपए की स्मार्टफोन का निर्याद करने वाली पहली कमपनी बन गई है रिपोर्ट्स के मताबिक स्मार्टफोन का कुल निर्याद 10,000 करोड रुपए तक पहुँच गया है ये सरकार के मेकिन इंडिया अभियान के लिए बड़ी उपलब्धी है मेडिया रिपोर्ट के मुताबिक एपल ने पिछले साल देसंबर में भारत से आईफोन एक्सपोर्ट का नया रिकॉर्ड बनाया है एपल चुनिंदा बड़ी कंपनियों में शामिल है जिन्होंने भारत को अपना मैनुफैक्चरिंग हब बनाया है और अब भारत में बने फोन दुनिया भर में भेज रही है एपल की कोशिश चीन पर निर्भरता कम करने की है भारत से स्मार्टफोन का एक्सपोर्ट करने वाली सबसे बड़ी दो स्मार्टफोन कंपनियों में एपल और सैमसंग शामिल है सोत्रों की माने तो पिछले साल नौमबर में एपल ने सैमसंग को पीछे छोड़ दिया है और भारत से सबसे बड़ी एक्सपोर्टर बन गई है पिछले कुछ साल में एपल ने चीन के बजाए भारत पर अपनी नरभरता बढ़ाई है गोर तलब है कि एपल के आईफोन यूनिट्स के मैनुफैक्शरिंग का काम भारत में तीन फैसलिटीज फॉक्सकॉन, पेगाट्रॉन और वेस्ट्रॉन कर रही है कंपनी भारत में जो मॉडल्स मैनुफैक्शर कर रही है उनमें आईफोन 12, आईफोन 13, आईफोन 14 और आईफोन 14 प्लस शामिल है बाकि मॉडल्स के प्रड़क्शन दूसरे देशों में किया जा रहा है सरकार के अनमान के मताबिक भारत के वितवश 2023 में करीब 9 अरब डॉलर के कीमत के मुवाईल फोन एक्सपूर्ट करने के उमीद जताई गई है ये अनमान एक साल पहले के 5.8 अरब डॉलर से काफी जादा है वितवश 2030 में भारत में इलेक्ट्रोनिक सामानों के निर्यात में महतपून वृध्धी देखी गई है नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है योस 24